हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Paramed topic पे, जहां पर आपको मिलती है मेडिसिन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। मैं हूं शेषमणि पांडे। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे low BP यानी कि hypotension की स्टेज में क्या करना चाहिए, घर पे इसे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है यानी कि होम रेमेडीज के थ्रू, और आवश्यकता पड़ने पर कौन-कौन सी दवाइयां दी जाती हैं। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। low BP यानी कि hypotension की स्टेज वो होती है जब हमारा ब्लड प्रेशर सामान्य स्तर से काफी कम हो जाता है। यह ब्लड प्रेशर हमारा जो सामान्य अवस्था में होता है वो सिस्टोलिक 120 और डायस्टोलिक 80 के अनुपात में यानी कि 120 बाई 80 के अनुपात में होता है। जब यह ब्लड प्रेशर सामान्य अवस्था से बहुत ज्यादा नीचे यानी कि अगर सिस्टोलिक 90 और डायस्टोलिक 60 से भी नीचे जब जाने लगता है तब इस स्थिति में कुछ लक्षण महसूस होते हैं, जैसे चक्कर का आना, बेहोशी जैसा, नोजिया, वोमिटिंग, लाइट हेडनेस यानी कि सर का भारी भारी लगना, और इसके बाद पल्स रेट या हार्ट बीट का बढ़ जाना, बेचैनी, घबराहट, ऐसे ही कुछ लक्षण होते हैं, पसीना आना, तो उस स्थिति में low BP यानी hypotension के संकेत हो सकते हैं। हम ब्लड प्रेशर के डाउनफॉल को देखते हुए कई स्टेज में इसको मानते हैं, जैसे कि सामान्य हो गया हमारा 120/80। अब जब यह ब्लड प्रेशर 90 बाई 60 तक जाता है, के अंदर रहता है तो सामान्य अवस्था में बहुत से कम लोगों को ही ऐसे low BP वाले सिम्टम्स फील होते हैं, बहुत से कम लोग ही होते हैं जो इन लक्षणों का सामना करते हैं। 90 बाई 60 तक ये सामान्य अवस्था में रहता है, लेकिन कुछ लोगों को महसूस होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन यह 90 और 60 से जब नीचे जाने लगता है ब्लड प्रेशर, तब उसको हम स्टेज को कहते हैं low BP. और यह अगर 60 और 40 से नीचे अगर जाने लगे तब इसको बोलते हैं टू low BP यानी कि अत्यधिक बीपी का कम हो जाना। और यह अगर 50 और 33 से भी नीचे चला गया तो इसको डेंजरस low BP यानी कि इस स्थिति में कोमा या मौत हो सकती है। आगे हम जानते हैं कि ब्लड प्रेशर लो होने के कारण क्या होते हैं। ब्लड प्रेशर का जो सामान्य कारण होता है वो वेसोडाइलेशन होता है, मतलब हमारी जो ब्लड वेसल्स में जो ब्लड फ्लो होता है वो वेसल्स डायलेट हो जाती हैं किसी कारण से, तो डायलेट होने के कारण जो ब्लड का फ्लो है वो प्रेशर कम क्रिएट करता है, जिसके कारण ओवरऑल ब्लड प्रेशर में फॉल होता है। जैसा कि हम देख सकते हैं इसमें इमेज में देख सकते हैं कि एक हमारी ये नैरो ब्लड प्रेशर ब्लड वेसल्स है और एक डायलेटेड ब्लड वेसल है और एक नॉर्मल ब्लड वेसल है। तो यही होता है सामान्य, अगर ब्लड वेसल्स कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है तब बीपी बढ़ जाता है और ब्लड वेसल अगर डायलेट होती है तो ब्लड प्रेशर डाउन होने लगता है। इसके अलावा और दूसरे कारण होते हैं जैसे कि प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी में स्पेशली उन महिलाओं को जिनको खून की कमी है यानी कि हीमोग्लोबिन डाउन है, तो प्रेगनेंसी के केसेस में जो बच्चा होता है वो भी न्यूट्रिशन लेता है माँ से, उस वजह से अगर उनकी डाइट कंट्रोल नहीं है या कि दूसरे न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी है तो उस स्थिति में उनका खून की कमी होने की वजह से बीपी लो होने का चांसेस रहता है। हालाँकि कुछ लोगों का प्रेगनेंसी में बीपी बढ़ता भी है, बट ये डिपेंड करता है कि उनकी फूडिंग हैबिट कैसे, उनका वेट कैसा है, उनकी लाइफस्टाइल कैसी है। इसके अलावा हार्ट प्रॉब्लम्स होती हैं कुछ मरीजों को, जैसे कि वॉल्व का प्रॉब्लम है, ब्रेडिकार्डिया है या हार्ट फेलियर या heart attack जैसी स्थिति है, उस कंडीशन में भी ब्लड प्रेशर काफी फ्लक्चुएट होता है। इसके अलावा एंडोक्राइन से रिलेटेड यानी कि हार्मोनल इंबैलेंस से रिलेटेड होता है, कुछ हार्मोन्स होते हैं जो ब्लड प्रेशर को अफेक्ट करते हैं, जैसे कि ANP, atrial natriuretic hormone, aldosterone और रेनिन, ये हार्मोन्स भी ब्लड प्रेशर को अफेक्ट करते हैं। डिहाइड्रेशन यानी कि हमारे शरीर में पानी की अत्यधिक कमी अगर हो जाती है, उस स्थिति में भी ब्लड प्रेशर का होना स्वाभाविक है, क्योंकि ब्लड वॉल्यूम भी इसमें अफेक्ट होता है। इसके अलावा severe infection like septicaemia, blood में बहुत ज्यादा इन्फेक्शन होने की वजह से भी आरबीसी का डाउनफॉल होता है और वह बीपी कम कर सकता है। इसके बाद severe allergic reaction like anaphylaxis और इसके अलावा ब्लड लॉस, अगर किसी भी कारण से शरीर में खून बह गया है उस कारण भी ब्लड का वॉल्यूम डाउन होगा और ब्लड प्रेशर लो हो सकता है। Nutritional deficiency specially vitamin, iron, zinc, folic acid और इनकी कमी अगर शरीर में होती है तो भी जो है तो ब्लड का बनना कम हो जाता है, जिसकी वजह से एनीमिया होता है और ब्लड प्रेशर लो हो सकता है। फिर लो इंटेक ऑफ साल्ट, जो लोग अपनी डाइट में साल्ट धीरे धीरे कम कर देते हैं, बहुत ही कम साल्ट लेते हैं, उस वजह से भी ब्लड वॉल्यूम कम हो जाता है और ब्लड प्रेशर लो होता है। तो ये थी इसके कारण सारे कि किन किन कारणों से ब्लड प्रेशर जो है तो कम होता है। अब हम इसके सिम्टम्स की अगर बात करें तो हम देख लेते हैं कि करके इसके जो सिम्टम्स में होते हैं, डिजीनेस या लाइट हेडनेस, मतलब सर भारीपन लगता है, थकान लगती है, कमजोरी लगती है, तो ये इसके लक्षण होते हैं। इसके अलावा नोजिया, वॉमिटिंग जैसा फील होता है, फेंटिंग सिंकोप यानी कि अचानक से बेहोशी जैसा उनको सिचुएशन आ सकती है, और वर्टाइगो यानी कि चक्कर आ सकता है, स्वेटिंग होती है यानी कि पसीना आता है। इसके अलावा स्किन का कलर भी जो है तो चेंज होता है। गैस्ट्रिक अपसेट या डायरिया यानी कि पेट में खराबी यानी कि उनको डायरिया के चांसेस भी होते हैं। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस लेने में भी काफी तकलीफ होती है, गले में जकड़न होती है। इसके अलावा सीजर्स अटैक भी आ सकता है और इसके अलावा कोल्ड कामी पेल येलो स्किन हो सकती है, यानी कि स्किन का कलर भी हो सकता है और हाथ पैर ठंडे भी पड़ जाते हैं। ये इसके कुछ सिम्टम्स हैं जो कि लो बीपी में देखे जाते हैं। अब डायग्नोसिस की अगर बात करें तो इसको बीपी से इंस्ट्रूमेंट से मेजर किया जाता है और बीपी को चेक करने के पर ही पता चलता है कि आपका कितना बीपी है। इसको कंट्रोल करने के लिए कुछ इन्वेस्टिगेशन लगते हैं, जैसे कि ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट, और अगर हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो ईसीजी या फिर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ब्लड से हार्ट से रिलेटेड डॉक्टर चेक करते हैं।
अब हम देखते हैं होम रेमेडीज की, अगर ये बीपी लो है तो उसे घर में ठीक करने के क्या-क्या तरीके हैं। तो सबसे पहला तो आप नमक और पानी का घोल बनाकर उसमें थोड़ा शक्कर भी डाल सकते हैं, उसको पिएं रेगुलर। उसके अलावा हॉट कॉफी, आप कॉफी पी सकते हैं, उससे भी बीपी जो हो तो उसमें कैफीन होता है तो कंट्रोल करता है, बीपी बढ़ाता है। और गर्म दूध पिएं। लेकिन अगर इन दवाओं से भी, होम रेमेडीज से भी राहत नहीं मिलती है, तब कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती हैं जो बीपी को कंट्रोल करने में मदद करती हैं। जैसे फ्लोरिकॉट, जिसमें कि फ्लोड्रोकॉर्टिसोन होता है, इसका जो डोज होता है वो 100 mcg से लेकर 200 mcg तक होता है। इसके अलावा मिडोड्राइन हाइड्रोक्लोराइड, जैसे कि सिपमिडो, इसका डोज जो है तो ये इसका स्पेशली यूज होता है आर्थोस्टेटिक यानी कि पोस्चरल Hypotension में। इसके अलावा एंटीकोलिनेस्टरेज यानी कि पिरिडोस्टिग्मिन, इसका भी डोज 2.5 से 10 mg तक दिया जाता है। कैफीन जो है तो acts as a CNS stimulant और ये भी बीपी राइज करने में मदद करता है। In case of low RBC, अगर बहुत ही ज्यादा खून की कमी है तब एरिथ्रोपोइटिन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं। तो ये थी सारी इसकी जानकारी low BP और उससे रेमेडीज और उसकी मेडिकेशन के बारे में। आशा करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा और ऐसे ही वीडियोस के लिए, मेडिकल अपडेट्स के लिए आप हमें सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें। तो thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।